जय हिंद दोस्तों, Kuldeep Singh here. Welcome to HPAS Mains value addition course, एक योर सारथी कोर्स, जिसमें हम लोग आपको थ्रू आउट सारा सिलेबस जो है रिवाइज करवाने की कोशिश कर रहे हैं, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करवा रहे हैं and trying to give you the expected areas जहाँ से आप क्वेश्चंस को एक्सपेक्ट uh, कर सकते हो पेपर के ऊपर। सो गाइज, uh, हम लोग जो है बात कर रहे थे एनवायरनमेंट के ऊपर और ये जो है मेरा थर्ड सेशन होने वाला एनवायरनमेंट के ऊपर। ऑलरेडी मैं पहले और दूसरे सेशन के अंदर कुछ आपको क्वेश्चन, प्रैक्टिस क्वेश्चन भी दे चुका हूँ, मॉडल आंसर भी दे चुका हूँ। आज भी जो है इसी चीज़ को हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं। अगेन करना वही है आपको कि आपको जो है जो भी क्वेश्चन मैं लास्ट पे दूंगा उसको आपको अपने एंड पे लिख के जो है प्रॉपरली पीडीएफ बना के हमको सेंड करना है 8427124143 इस नंबर पे, और आपके जो पीडीएफ है वो हम लोग के पास आएंगी, we will check it out and हम लोग जो है आपकी जो भी मिस्टेक्स होंगी, जो भी आपके इश्यूज होंगे, उनको आपको वॉइस नोट के थ्रू डालेंगे, which can help you again increase your marks and clear your HAS mains guys. So चलिए सेशन को हम लोग फटाफट से कर लेते हैं स्टार्ट। स्टार्ट करने से पहले आपको पता है कि आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और यहाँ पे बहुत सारा कंटेंट है जो आपको हेल्प करने वाला है, which is there for HS examination and for UPSC examination also, तो वहाँ पे जाके ज़रूर देखिएगा। नाउ uh, जैसे कि आपको पता है कि this is GS three topic environment and जो Biodiversity कंजर्वेशन है, और रिसेंटली हमने एटलीस्ट प्रिलिमिनरी में देखा है कि जो Biodiversity है इसका जो वेटेज uh, है वो इंक्रीज हुआ है। थर्टीन क्वेश्चंस हम लोगों को देखने को मिले हैं। सो अगेन आप यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि एटलीस्ट फोर्टी मार्क्स का जो है आपको पेपर Biodiversity से देखने को मिल सकता है। कुछ की एरियाज हमने हाईलाइट किए थे हम लोगों के पास जो कि हमने जी एस थ्री में देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन देखी थी हम लोगों ने, रामसर हो गया आपका, U N F triple C हो गया, बाकी जो ऑर्गेनाइजेशन हैं, ठीक है जी, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। नेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं जैसे आपके E P A, wild life protection act, forest conservation act, ये हमको करने हैं। Conservation of resources, water, air, soil, इस तरह के रिसोर्सेज, नेशनल प्रोग्राम्स हो गए आपके, प्रोटेक्टेड एरियाज एंड सस्टेनेबल जो डेवलपमेंट है या जैसे कि एग्रीकल्चर, इरिगेशन, इस चीज़ को जो हम लोगों को फोकस करके चलना है, ठीक है जी। ये मैंने आपको ट्रेंड भी बताए थे, तो इन्वायरमेंट के मैंने आपको ब्रॉडली बताया था कि एवरेज एवरेज जो है आपको फोर्टी मार्क्स का इन्वायरमेंट के ऊपर देखने को मिल रहे हैं क्वेश्चन, जिसमें कि दो से तीन शॉर्ट क्वेश्चन आ रहे हैं एंड then उसके बाद दो से तीन ही आपको लॉन्ग क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। सो गाइस इसी तरह से हम लोग को प्रिपेयर करना है। फटाफट से एक मॉडल क्वेश्चन हम लोग ले लेते हैं आज और फिर उसके बाद जो है मैं आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन दे देता हूँ जल्दी से। So discuss various reasons for the decline of Great Indian Bustard in India. Highlight some key initiatives taken by government to recover their number. So eight marks पे ये आपका क्वेश्चन है। सो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के ऊपर क्वेश्चन है। सो ये जो है it has been one of the hot topics as far as biodiversity conservation is concerned. Great Indian bustard को हमने जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में डाला है आईयूसीएन के ऊपर, आईयूसीएन के लिए, and like not even more than like around two hundred two hundred fifty numbers ही माने जाते हैं, इंडिविजुअल्स ही माने जाते हैं इस बर्ड के, जो कि अभी इंडिया में मिल रहे हैं देखने के लिए।
एंड दैट इज़ वाई इसके ऊपर जो है काफ़ी कंजर्वेशन प्रोग्राम भी चलाए जा रहे हैं। इवन सुप्रीम कोर्ट ने जो है इसके बारे में बात करी है कि भाई जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है इनको कंजर्व करने के लिए जो है आपको स्टेप्स उठाने हैं, ठीक है। रिसेंट कुछ इन्होंने बात करी थी कि जो ओवरलाइंग हाई टेंशन वायर्स हैं इनको जो है जहाँ हो सके वहाँ पे अंडरग्राउंड बिछाने की कोशिश की जाए ताकि जो है बर्ड हिट से ये या जो जो इन तारों से चिपकने के कारण जो है बर्ड्स खत्म ना हो, ठीक है जी। सो ये क्वेश्चन है आपके लिए, discuss various reason for the decline, reason क्या है डिक्लाइन के और क्या इनिशिएटिव्स हम लोगों ने लिए हैं। तो इंट्रोडक्शन में हम लोग वही बात करेंगे कि जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, again it is one of the heavy heaviest birds जो कि उड़ सकती हैं, ठीक है। जिसमें मैं आपको इंट्रोडक्शन बता रहा हूँ, दो सेंटेंस का आप इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं यहाँ पे, because this is going to help you again show your knowledge also, and हम लोग क्वेश्चन को केटर करने के लिए एक भूमिका भी बांध लेंगे, ठीक है जी। So one of the heaviest birds हैं, हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड्स हैं जो कि आपको इंडिया में कहाँ पे मिलता है, found in the central and western India, यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। एंड इसके अलावा जो है जनरली जो है हम लोग कहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, we are found, they these birds are found in the grassland ecosystems in these areas, ठीक है। Central India and western India के ग्रासलैंड इकोसिस्टम्स में आपको देखने को मिलते हैं। एंड इसको जो है जैसे आप लिख सकते हैं कि आई यू सी एन ने इसको जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में डाला हुआ है। एंड इसके लिए जो है इंडियन जो गवर्नमेंट है एंड स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, इन्होंने बहुत सारे कंजर्वेशन के जो है प्लान चलाए हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हो कंजर्वेशन प्लान बताने के लिए, ठीक है जी। नाउ यहाँ पे आप एक छोटा सा मैप भी बना सकते हो, जैसे हम लोगों ने देखा था कि हमें मैप जो है they are always going to help us get better marks. जब हम लोग मैप्स बना लेते हैं तो मैप्स में आप इस चीज़ को दिखा भी पाओगे ईजिली। तो मैप्स बनाना अगेन, अगर आप लोगों ने if you will be able to make maps, this is going to help you get better marks. And ये ऐसा नहीं कि मतलब बड़ा ब्यूटीफुल होना चाहिए, all it should look like is India. तो आई होप ये आपको इंडिया के जैसे दिख रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, इस तरह दिखा सकते हो, areas like these and areas like these, these are the natural habitats of Great Indian Bustard, ठीक है जी। नेचुरल हैबिटेट्स हैं जिसमें आप लिख सकते हो Rajasthan, Rajasthan is there, then इसके बाद आप लिख सकते हो Gujarat, Gujarat is there, then उसके बाद आप लिख सकते हो पार्ट्स ऑफ महाराष्ट्र, जो सेंट्रल पार्ट्स है महाराष्ट्र के, वहाँ पे आपको देखने को मिलता है। देन पार्ट्स ऑफ कर्नाटका यहाँ पे आपको देखने में मिलते हैं, and then some parts of your Andhra, ठीक है जी, आंध्र प्रदेश वाला रीजन, सॉरी अब नाउ इट्स तेलंगाना, तो तेलंगाना वाला एंड आंध्रा वाला रीजन जो है थोड़ा सा यहाँ पे देखने को मिलता है। तो these are basically the areas जहाँ पे हमको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड देखने को मिलता है। मैटर फैक्ट आप यहाँ पे एक ब्रैकेट में लिख भी सकते हो राजस्थान का जो है स्टेट बर्ड है, so you can always write state bird of Rajasthan, and this is how you can highlight it. You can also point out कि range around 250 individuals are there, ठीक है जी, इस तरह के इंडिविजुअल्स के बारे में लिख सकते हो। सो ये आप पोर्शन छोटा सा लिख सकते हो। Then you can always start और ऑलवेज पॉइंट आउट कि भाई Let me make some space for it. Then you can always point out कि भाई what are the various threat जो आपको देखने को मिल रहे हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के ऊपर। Now as far as the threats are concern, आप यहाँ पे लिख सकते हो let let us say threats, और आप यहाँ पे एक लॉजिकल डायग्राम बना सकते हो थ्रेट्स में, ठीक है। So what are basically the threats, like again habitat fragmentation, आप लिख सकते हो हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन, ये एक इंपॉर्टेंट थ्रेट है। इसके ऊपर आप लिखोगे जैसे कि हम लोग क्या कर रहे हैं, ग्रासलैंड्स का कन्वर्जन कर रहे हैं, ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, grassland conversion into agriculture, agricultural field, ठीक है। ये मैं तो आपको शॉर्ट फॉर्म में बता रहा हूँ, आपको थोड़ा सा डिटेल में लिखना है। ग्रासलैंड कन्वर्जन इनटू एग्रीकल्चर ये आप लिख सकते हो। देन उसके बाद आप यहाँ पे और इंपॉर्टेंट स्पेसिफिक रीजन भी लिख तक, लिख सकते हो, जैसे कि हाई टेंशन वायर्स हैं, ठीक है जी। One of the important basically fatality के जो कॉज हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के अंदर, that these are these high tension wire जो कि नेशनल पार्क से निकल रही हैं, जैसे कि जो आपका डेजर्ट नेशनल पार्क है जैसलमेर में, वहाँ से निकल रही हैं और उनमें जो है चिपक के बहुत सारी बर्ड्स मिलती हैं, ये आप लिख सकते हो। देन इसके साथ आप लिख सकते हो कि फेरल डॉग्स हैं, ठीक है जी। फेरल डॉग्स जो आते हैं ह्यूमन पॉपुलेशन के साथ, तो वो जो है क्या करते हैं, इन बर्ड्स को काफ़ी ज़्यादा हंट करते हैं, जिसके कारण की पॉपुलेशन गिरती है। एंड ऑब्वियसली हंटिंग या पोचिंग जो कि बेसिकली ह्यूमन बींग्स करते हैं, स्पेशली इसे पाकिस्तान में जो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड काफ़ी जो है मारी जाती है। सो ये चीज़ें हमें इलीगली यहाँ पे भी देखने को मिलती है, तो अब बहुत कम हो गया, बट स्टिल आपको ये पोचिंग के इश्यूज देखने को मिलते हैं। तो ये कुछ जो है मेन आप यहाँ पे थ्रेट्स बता सकते हो, ठीक है जी, इसको आप एक्सप्लेन कर सकते हो। एंड इसी के साथ साथ जो है then you can, what you can do is you can always highlight, आप यहाँ पे क्या हाईलाइट कर सकते हो, आप यहाँ पे देन हाईलाइट कर सकते हो कंजर्वेशन मेजर्स। तो ज़्यादा कुछ हम लोग ऐसे सेंटेंस वाइज बनाने से बनाने के बजाय हम लोग जो है क्या कर सकते हैं, इसको हम लोग डायरेक्टली इस तरह के लॉजिकल फ्लो डायग्राम्स में ही इंफॉर्मेशन दिखा सकते हैं। हर एक में नहीं करना है, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि हर एक क्वेश्चन में नहीं करना है इसको, बट जिन क्वेश्चन में आपके पास इन्फॉर्मेशन काफ़ी है और जिन क्वेश्चन में आप आ, मतलब बेसिकली ये कहते हैं कि नॉन क्रिटिकल क्वेश्चन हैं, तो उनको आप बहुत ईजिली इस तरह से दिखा सकते हो। सो कंजर्वेशन मेजर्स हम लोगों ने बहुत सारे करे हैं भाई। हम लोगों ने क्या किया है, हमने स्पीशीज़ रिकवरी प्रोग्राम के तहत हम लोग जो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को जो है क्या कर रहे हैं, इनकी जो है नंबर्स को रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ये आपका स्पीसी रिकवरी प्रोग्राम जो है integrated wild life development project इसके अंदर आता है आपका, integrated development of wild life, ठीक है, इसके अंदर आता है आपका। तो ये बेसिकली ये एक प्रोग्राम हो गया। देन उसके बाद हमने जो है कैप्टिव ब्रीडिंग का प्रोग्राम रखा हुआ है। This is specifically being run by the Rajasthan government, Rajasthan government इसको कर रही है। एंड इसका जो है स्पेसिफिक इन्होंने नाम क्या बोला है, प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है। इसका नाम जो है क्या है, this is project great Indian bustard, ठीक है। सिमिलरली कर्नाटका गवर्नमेंट ने भी क्या कर रहा है, कर्नाटका कर्नाटक गवर्नमेंट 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 ने भी जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के प्रोटेक्शन जोन्स जो है वो बनाने स्टार्ट किए हैं, प्रोटेक्शन जोन्स। तो आप ये इसको यहाँ पे लिख सकते हो बाय कर्नाटका गवर्नमेंट, इस तरह के जो है इन्होंने क्या किए हैं, इस तरह के इन्होंने बेसिकली एस्पेक्ट्स चलाए हुए हैं, ठीक है जी। एंड then इसके अलावा देयर अदर्स ऑल्सो, जैसे कि नेशनल बस्टर्ड रिकवरी प्रोग्राम जो है ये भी चल रहा है हम लोगों का, जिसके तहत जो है great Indian bustard is one of the bustard families जो कि हम लोग बचाने की कोशिश कर रहे हैं, along with like Bengal, Bengal florican and lesser floricans इनके साथ, ठीक है जी। सो ये कुछ मेजर्स हैं, ये आप लिख सकते हो। एंड देन फाइनली आप obviously you can conclude it that जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स हैं they are very very important species, important species है for what, for grassland ecosystem, ठीक है जी। ग्रासलैंड इकोसिस्टम के प्रॉपर मेंटेनेंस के लिए एंड इनके जो है सस्टेनेंस के लिए जो है इस तरह की जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है इनकी, इनका जो नंबर है होना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप ये बोल सकते हो कि भाई with these conservation measures we are hoping that these birds और their population will recover and they will soon be out of the critically endangered category, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख के जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। सो आई होप आपको ये क्वेश्चन का समझ में आ गया होगा। एंड uh, फिर हम लोग देखते हैं फटाफट से क्वेश्चंस फॉर प्रैक्टिस। कुछ क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ प्रैक्टिस के लिए। सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग आज बात करेंगे that is what are coastal regulation zones, how they can help in building a sustainable coastal ecosystem. Again 8 marks पे क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। Second is highlight practical ways through which vehicular pollution can be reduced in cities. Practical ways बताने हैं आपको जिससे कि हम लोग व्हीकुलर पोल्यूशन को रिड्यूस कर सकते हैं। 8 मार्क्स में लिख रहा है ये भी। Then what is ocean acidification, discuss various reasons for it. Again 8 marks के अंदर लिखना है हम लोगों को। Then, uh, next question is rise in tiger population in India now brings new challenges with respect to their conservation. इसको आप, इस स्टेटमेंट को आपको एनालाइज करना है। Again this is of 8 marks. And last but not the least, this is what are vulture safety zones and how they can help in solving the vulture crisis in India. ठीक है जी, सो 8 मार्क्स के ऊपर ये क्वेश्चन होंगे। सो दीज आर बेसिकली आज Biodiversity स्पेसिफिक हमने क्वेश्चन यहाँ पे किए हैं। And, uh, I am hoping that you will definitely write these questions, practice these questions and send them to either this number or the number which I have, uh, s-, uh, gave you earlier, 8427124143. And, um, we are hoping that you'll write these answers. So guys, that was it for this particular session. Thank you very much, and I'm going to come with the next session. Till next time, thank you, bye bye, and, uh, happy learning.